हेलो दोस्तों, S.k Electronic's work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे से पैसा कमा रहे होंगे, जो नहीं कमा रहे वो सीख रहे, सीख के कमाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज एक और नए टॉपिक के साथ। देखिए दोस्तों, मेरे पास ये स्पीकर रिवाइंड होने के लिए आया था और ग्राहक ने कहा था जो इसमें परफॉर्मेंस पहले थी, मैं नया लाया, वो कि वही परफॉर्मेंस चाहिए, अगर उससे बेटर हो सकता है तो वो कर दो। और ये हर किसी का सवाल रहता है और ये हर कोई चाहता भी है कि मेरा स्पीकर पहले जैसा ही बजे, जैसा पहले बज रहा था, या उससे बेटर बज जाए। ये होता है ना, तो हम यही चीज करेंगे। अब चलिए आपको दोस्तों बताते हैं क्या गलती करते हैं आप स्पीकर बांधते समय, जो कि पहले जैसी परफॉर्मेंस नहीं आ पाती या परफॉर्मेंस पहले जैसी से और भी इंप्रूव करना चाहते हैं। चलिए देखिए दोस्तों, सबसे मेन चीज होती है हमारी कॉयल। ये कॉयल दोस्तों आपको कितनी सेट रखनी है, कितनी स्पीकर के अंदर रखनी है, तो उसके डिपेंड करता है आपके कॉयल के साइज के ऊपर। सबसे पहले तो आप कॉयल का साइज अपने स्पीकर के मैग्नेट के हिसाब से ले लो। भाई हाँ हमारा ठीक आ रहा है, लेकिन एक साइज होता है, एक तो साइज हो गया ये इनर आउट, भाई हमारे यहाँ कॉयल बढ़ रही है, ठीक है, इससे मतलब नहीं होता है, मतलब होता है इसके अंदर तार कितना है, किसी में एक इंची आधा इंची, उस पे मेन कैसे पता लगेगा आपके स्पीकर में कौन सी कॉयल लगेगी। चलिए आप अपने स्पीकर के जो है दोस्तों ये साइज नापो, ये ये एक पट्टी देख रहे हैं गोलाई, और ये मैग्नेट है और ये एक पट्टी है इसका, ठीक है। तो इस इस पट्टी की पूरी साइज नाप लो कितना है, इस पट्टी का पूरा साइज नाप के इसकी आधा, जो इसका आधा साइज बैठता है उसके हिसाब से आपको कॉयल लेनी है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इस पट्टी ये इतना बैठ रहा है, यानी कि आधे पे आ रहा है, तो ये कॉयल इसकी बिल्कुल करेक्ट है। हमेशा याद रखना जितनी आपकी मैग्नेट की मोटाई होगी, चाहे आपकी दो इंची है तो आपको आधा इंची की कॉयल का तार लेना है। जैसे आपकी मैग्नेट का साइज देखो, जैसे मैं नाप लेता हूँ, देखो जैसे ये है, आप मैग्नेट की कॉयल का मैग्नेट नापो कितनी बैठ रही, भाई हमारी मैग्नेट यहाँ पे बैठ रही है, ठीक है, हमारी यहाँ बैठ रही है ये यहाँ पे, ठीक है, इतनी बैठ रही है इतनी, तो इसके जो आधे साइज पे होगा ना, इसके जो आधे साइज पे होगा वहां लेना है आपको। ये देखो, ये देखो, अब आपको क्लियर दिखा दो इस पे आधे साइज पे। कहने का मतलब ये है, अगर आपका जो मैग्नेट का साइज है, ये मैग्नेट का साइज है, इससे इससे बेनिफिट और नुकसान बताऊंगा क्या क्या होते हैं, और ये होते हैं हर एक उसको। देखिए जैसे ये एक इंची साइज है, एग्जांपल के लिए एक इंची साइज है, तो आपको आधा इंची कोयल लेनी है। उसका रीजन क्या होता है, जैसे आपकी ये कोयल है, आपने कोयल यहाँ पे सेट कर दी, चलो मान लीजिए कि आपने बिल्कुल सही सेट कर ली, अगर आपने ज़्यादा तार में ले ली या कम तार में ले ली तो होगा क्या, जब इसमें पंचिंग आएगी, हमने तो कह दी भाई यहाँ पे 10 से 15 परसेंट अपनी स्पीकर कोयल बाहर रख लो, ठीक है, लेकिन आपने अगर कोयल का ये तार पूरा पौना इंची ले लिया या एक इंची ले ली, और जब भी मैं कह दूं भाई थोड़ा सा बाहर रख लो, क्योंकि बहुत से ये कहते हैं बाहर रख लो, तो क्या होगा, जब स्पीकर बजेगा नीचे कोयल अड़ेगी, मतलब एक इसको ऐसा पंच आएगा वाइब्रेशन पे, वो कोयल अड़ेगी और वो पटर पटर करेगी और आपका एम्पलीफायर भी उड़ा देगी, कोयल भी जल्दी ही खड़ा खराब हो जाएगी। मतलब ये जो साइज है ना, ये ये जो चीज है, ये नीचे अड़ेगी। तो ये चीज आपको याद रखनी है। फर्स्ट पॉइंट बताना, अब दूसरा पॉइंट सुनना। ये फर्स्ट पॉइंट याद रखना, जो आपका मैग्नेट का साइज है उस, उसके आधे पे आपको कॉयल का कॉपर लिपटा होना चाहिए, वो चीज याद रखनी है। दूसरा पॉइंट क्या है, जो आप गलती करते हैं कॉयल डालते समय, हमेशा याद रखो जब भी आप स्पीकर के अंदर कॉयल डाल रहे हो, एक तो इसका साइज बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए। देखो जैसे इस तरह से बड़े ढीले तरीके से जा रही है ना, तो दोस्तों ये तार जो है बाहर की तरफ अड़े, ना ही ये तार अंदर की तरफ अड़े। उसके हिसाब से एमएम के हिसाब से स्पीकर को चाहे ले जाओ, चाहे मैग्नेट का अगर आपको पता है तो उसके हिसाब से ही आप कॉयल लेके आओ। अब तीसरा पॉइंट क्या होता है, देखिए जैसे आपका ये टोटल 100% भाग है, देखो ये नोट करो, ये हमारा 100% भाग है, यहाँ से यहाँ तक का ये कॉपर कॉपर का एरिया है। मान लीजिए कि ये आपका ये 100% भाग है, तो 100% में से मैं यहाँ पे 10 से 15% भाग ले लूंगा इस तरह से, 10 से 15% भाग ही मैंने यहाँ ऊपर उतार लिया, ठीक है। इसको क्या करना है, इस, इसको इतने एरिया को बाहर रखना है। तो इससे होगा क्या, मैग्नेटिक फ्लक्स जो बनेगा ना, वो कॉइल में मैग्नेट में फ्लक्स बनेगा जब यहाँ मैग्नेटिक फील्ड में आने के बाद, तो वो जैसे स्पीकर अप डाउन जंप करेगा ना तो वो नीचे अड़े और ना ही वो ऊपर आने पे कोई दिक्कत हो, जिससे कि स्पाइडर इसको संभाल के रखे। देखो मैं एग्जांपल दिखा दे रहा हूँ, जैसे आप यहाँ पे कॉइल सेट कर रहे हो, यहाँ पे ये, ये इतना भाग बाहर की तरफ से, बाहर की तरफ से दिखना चाहिए, अंदर की तरफ से मैटर नहीं है। ये, ये जो आउटर, ये इनर जो है ना, ये जो इनर देख रहे हैं आप, इससे मैटर नहीं है। ये जो आउटर साइड है, आउटर साइड से आपको इतना देखना है कि आपका 10 से ये 12 से या 15% के आसपास आपकी कॉइल बाहर इतनी होनी चाहिए और ये बराबर होनी चाहिए, तो आपका स्पीकर परफेक्ट है। उसके बाद चौथा पॉइंट आ जाते हैं, कॉइल लगाते समय बहुत से क्या गलती करते हैं, हमने ये, ये यहाँ तो कॉइल चलो बिठा ली, उसके बाद वाई स्पाइडर लगाना होता है, वो इस तरह से स्पाइडर लगाने के बाद जैसे जब स्पाइडर लगाते हैं तो थोड़ी बहुत कॉइल जो है नीचे खिसक जाती है, तो उससे क्या होता है मिड बेस ट्रेबल बिल्कुल भी अच्छी नहीं आ पाती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक हार्ड पेपर लेना है, चाहे आपका 7 नंबर हो चाहे 10 नंबर हो, कॉइल के हिसाब से। तो आपको पहले पेपर सेट बिठा लेना है, ये देखो पेपर सेट बिठाना है आपको, ये देखो इस तरह से। पेपर सेट बिठाने के बाद जो ये आप कटिंग देख रहे हैं, ये कटिंग जो देख रहे हैं, या तो कोई इस कटिंग में ले लो, अगर आप सीधी कॉइल कॉइल डाल लो, पेपर लगाओ। अगर पेपर नहीं लग रहा है, आप जैसे फ़ोन बांध रहे हो, तो दोस्तों ये यहीं पे लगा, मतलब यहीं से ध्यान दे लो। फिर एक चीज और याद रखनी है, जो वायर है जहाँ पे आपके टर्मिनल आ रहे हो कनेक्शन वायर, उसी के बिल्कुल सामने रखना है। तो चलिए वो चीज देखते हैं हम। ये देखिए इस तरह से अपनी कॉइल बिल्कुल सेट बिठानी है आपको, और कॉइल धीरे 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 इस तरह से कोने कोने पे से इस तरह से टाइट कर देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारी कॉइल सेट हो गई है, ठीक है। ये देखो अब जब कॉइल सेट हो जाए तो इस तरह से गोल गोल उसमें उंगली घुमानी है, उससे क्या होगा, कॉइल इक्वल बिल्कुल बराबर आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं, ये देखो ये देखो ये देखो, ठीक है, एकदम इक्वल है। फिर भी इक्वल ना लगे तो अपने हिसाब से बैलेंसिंग कर सकते हैं आप, जैसे भी इक्वल लगे। ये देखो, इतना तार तो थोड़ा बहुत इसका रहना चाहिए। देखिए थोड़ा सा और नीचे कर लेता हूँ मैं, कम से कम बारह तो बारह परसेंट होना चाहिए। देखो इतना रखना है, हर स्पीकर में रखना है इतना, ठीक है ना। अगर इससे ज्यादा रखोगे तो मैग्नेटिक फ्लक्स नहीं बनेगा सही, ऊपर ऊपर वो कॉइल जल जाएगी, नीचे नीचे बिल्कुल परफेक्ट रहेगी। तो आपको ये साइज रखना है कॉइल को लगाते समय। मैंने सारे पॉइंट्स बता दिए, इस पे आप अब स्पीकर का कौन वगैरह सब कुछ फिट करके बांध दो भाई सब ऐसा बजेगा जानदार, एकदम वाइब्रेशन मिड बेस डबल एकदम अच्छी वाली आएगी, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। तो I hope आपको दोस्तों वीडियो अच्छे तो कि मैं खुद अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, तो एक लाइक कर देना और प्यारा सा कमेंट करना कि आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं और आपको कुछ नया सीखने को मिला तो जरूर से लाइक करना। Thank you.